था differentiate between tropical and temperate cyclone cyclone. यह क्वेश्चन जो है आपको मतलब हो गया कि टेम्परेट टेम्परेट cyclone और tropical cyclone, ठीक। अब ये क्वेश्चन नंबर जो क्वेश्चन नंबर टू आया था आपका, वह आया था कि टेम्परेट cyclone और tropical cyclone में अंतर बताइए। एकदम फ्लैट क्वेश्चन है, लेकिन इस क्वेश्चन में मार्क्स आपको कैसे आएँगे यह आपके, आपके प्रेजेंटेशन पर निर्भर करता है। तो अब ये इनमें जो है टेम्परेट cyclone वर्सेस ये आपसे पूछा था। अब इस क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन कैसे लिखेंगे, इंट्रोडक्शन कैसे लिखेंगे, इसका जो है मेन पार्ट क्या होगा, मेन बॉडी क्या होगी और आपका कंक्लूजन क्या होगा, ये तीन ही पार्ट लिखना है। तो अब इसका कैसे, कैसे शुरुआत करेंगे बताएँ आप, इसका इंट्रोडक्शन कैसे करेंगे, टेम्परेट और tropical cyclone को जो है डिफ्रेंशिएट करिए। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे सिंपल आप जो है साइक-, cyclone से शुरू कर सकते हैं कि cyclone क्या होते हैं, what is cyclone. तो आप लिख सकते हैं cyclone are the low pressure, low pressure, low pressure centre होते हैं जहाँ पर चारों तरफ से हवाएँ जो है क्या होती हैं, एक तरफ आती हैं। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में cyclone आपके, अ, cyclone जो है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करते हैं कुछ इस तरह से। ये मान लीजिए लो प्रेशर सेंटर हुआ तो cyclone ये एंटी क्लॉकवाइज इस तरह से आप जो है मूव करते हुए दिखाई देते हैं, ठीक। दूसरी बात आप यहीं पर आप लिख सकते हैं कि cyclone, एक सिंपल सी बात बताई कि cyclone क्या होते हैं, फिर इसके बताया कि cyclone जो है वर्ल्ड लेवल पर दो प्रकार के आपके cyclone पाए जाते हैं। एक होता है आपका tropical cyclone, ठीक, tropical cyclone, और एक होता है आपका टेम्परेट cyclone, जिनके, ठीक, जिनका जो है फॉर्मेशन यानी कि ओरिजिन, फॉर्मेशन, चलने का उनका तरीका, उनका साइज, उनकी वेलोसिटी, इन सब में पर्याप्त डिफरेंस पाया जाता है। यह, यह सब बात बताते हुए आप जो है आगे बढ़ जाएँगे। अब इस क्वेश्चन का एक इंट्रोडक्शन आपने दे दिया। अब मेन बॉडी आपको लिखना है। मेन बॉडी में आप देखिए दोनों में डिफ्रेंसिएशन, अ, डिफ-, मतलब अंतर लिखने के लिए बोला है। तो आप जो है एक तो ये तरीका है कि एक जगह पे लिखिए tropical, tropical cyclone और इधर लिखिए टेम्परेट cyclone, ठीक। मेन बॉडी अगले पेज पे बना देते हैं। मेन बॉडी यहां पर लिखिए tropical tropical cyclone और यहाँ पर लिखिए TEMPERATE CYCLONE। यह जब आपको यह फॉर्मेट आप तब, तब फॉलो करेंगे जब आपके पास जो है क्या हो, ठीक ठाक कंटेंट हो, पॉइंट हो, 20-25 पॉइंट हो, आपको याद हो, तो इस फ्रेम में आप लिख सकते हैं। यदि आपके पास ये पॉइंट बहुत ज़्यादा नहीं याद है, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर है, तो फिर उसको दूसरे तरीके से लिखेंगे, उसको हम देखते हैं। पहले ये वाला देख लेते हैं, इसी में उसको आप अपना सकते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि tropical cyclone. अब इस क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए बच्चा लोग, आप लोगों को इसका, इसके कॉन्सेप्ट तो क्लियर होना चाहिए। मेरे साथ एक दिक्कत आ रही है कि मैं जब यह क्लास ले रहा हूं, आप लोगों को बता रहा हूं, तो कॉन्सेप्ट भी क्लियर कराऊं, है ना, और आपको आंसर भी फ्रेम कराऊं, तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, नहीं तो मैं फिर ये फिर इसी क्लास ही हो जाएगी। देखिए सबसे पहले हम लिख सकते हैं एरिया। एरिया मतलब एक हेडिंग सब हेडिंग इसी में ऐसे बना लीजिए कि पहले पॉइंट में हम लिखते हैं एरिया, मतलब किस क्षेत्र में यह आते हैं। तो ये जो tropical cyclone होते हैं, जो tropical cyclone होते हैं वो जो है आपके लो लेटी-, लेटीट्यूड होते हैं, ठीक। लो लेटीट्यूड आप कह सकते हैं 5 degree to 35 degree north and south hemisphere. मतलब जो tropical cyclone होते हैं वह उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है लो लेटीट्यूड पर होता है। मतलब कि ये यदि आप अर्थ बना लें तो अर्थ के जो है इस वाले पार्ट में जो है यह जो भाग होगा उस एरिया में जो ये आपके tropical cyclone पाए जाते हैं। जो TEMPERATE CYCLONE होते हैं उनका जो एरिया होता है, उनका जो एरिया होता है ये जो है आपके मिडिल लेटीट्यूड पर पाए जाते हैं। कहाँ पर? अब ये 35 डिग्री से लेके 60 डिग्री नॉर्थ साउथ में पाए जाते हैं। तो एक आपने बताया कि ये इनका डिस्ट्रीब्यूशन अलग-अलग जगहों पर इनका डिस्ट्रीब्यूशन मतलब ये मिलते हैं। दूसरा ये पॉइंट हो गया। दूसरा आप पॉइंट इसमें डिफ्रेंसिएशन कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट ओरिजिन, ओरिजिन, ओरिजिन मतलब या कह लीजिए फॉर्मेशन, इनका फॉर्मेशन कैसे होता है, ठीक। तो यह जो tropical cyclone होते हैं, tropical cyclone जो है ये जो फॉर्म होते हैं कैसे होते हैं? जैसे tropical cyclone जो है बेसिकली जो ओशियन होता है, ओशियन का जो भाग गर्म होता है, पानी खूब गर्म होता है, वहाँ से क्या होती है, लेटेंट हीट निकलती है। लेटेंट हीट ही वही एयर में चली जाती है। पानी गर्म हुआ, प्रेशर लो होगा, लेटेंट हीट जा रही है, उष्मा मिल रही है, तो उसी लेटेंट हीट से ही जो अपनी एनर्जी वो क्या करता है, जनरेट करता है। तो इसका फॉर्मेशन जो है कहाँ पर होता है, ऑलवेज ऑलवेज ऑन ओशियन, ठीक, where temperature is more than 27 degree centigrade, ठीक, टेम्परेचर मोर देन 27 डिग्री सेंटीग्रेड है। और जहाँ पर जो है आ, ये ऐसा क्यों होता है, ऐसा जब होगा तभी जो है आपकी लेटेंट हीट जो है क्या होगी, लेटेंट हीट हाई होगी। और इसी वजह से क्या होगा, लो प्रेशर जनरेट होगा, लो प्रेशर होगा, लो प्रेशर जनरेट होगा, और उस लो प्रेशर के चारों तरफ क्या हो जाएँगी हवाएँ, ऐसे जो है आपकी जो एयर होंगी इस तरह से जो है आपकी मूव करने लगेंगी और फिर इसका जो है फॉर्मेशन होगा। तो बस आपको ये बताना, फॉर्मेशन ऑलवेज ऑन ओशियन, जहाँ पे टेम्परेचर होता है लेटेंट हीट होती है। इसका जो फॉर्मेशन होता है, जो TEMPERATE CYCLONE होता है, इसका फॉर्मेशन जो है होता है वहाँ पर होगा जहाँ पर where two different different air mass, two different air mass, ठीक, two different air, two different air mass of different air mass का मतलब क्या हुआ, डिफरेंट एयर मास का मतलब है कि जिनकी जो है फिजिकल, फिजिकल प्रॉपर्टी क्या हो, अलग अलग हो। जैसे कि मान लीजिए एक एयर मास यह है, एक एयर मास यह है, ये दो एयर मास है, तो इसका टेम्परेचर, ठीक, इसका टेम्परेचर, इसकी वेलोसिटी क्या हो, अलग अलग होगा। यानी कि दो डिफरेंट फिजिकल क्वालिटी के जब एयर मास आपस में मिलते हैं, ठीक, यहाँ पर लिखिए, जब दो different air mass of varying, varying, uh, मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी, मतलब डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टी के मिलते हैं, तो उससे क्या होता है, इससे जो है फ्रंट का, फ्रंट का फॉर्मेशन होता है, फ्रंट का फॉर्मेशन होता है, और इसी फ्रंट से जो है आपके TEMPERATE TEMPERATE CYCLONE बनते हैं। तो कुल मिला के यह जो एक साधारण जो है, अ, इस कंडीशन बनता है, और जो TEMPERATE CYCLONE होता है यह जो है फ्रंट, फ्रंट, फ्रंटोजेनेसिस के माध्यम से, यानी फ्रंट के माध्यम से इसका ओरिजिन होता ही है। ठीक, ये दो बातें हो गई। अब देखेंगे आप जब इसमें मैंने इस तरह से इसको किया है कि ताकि आप जो इसका कॉन्सेप्चुअल पोर्शन इसमें कवर करते जाएँ। नेक्स्ट इसमें आप बढ़ा सकते हैं, फॉर्मेशन हो गया, ठीक, एरिया हो गया, फॉर्मेशन हो गया। जब फॉर्मेशन हो गया तो आप इसका जो है आप ये बना दीजिए स्ट्रक्चर, एक पॉइंट इसी में ऐड कर दीजिए कि इनकी, इनकी संरचना कैसी होती है, स्ट्रक्चर कैसा होता है। नेक्स्ट पॉइंट बना दीजिए इसमें स्ट्रक्चर। ठीक, स्ट्रक्चर आपने बना दिया। स्ट्रक्चर में बस आपको यदि पता हो तो इसको ऐसे बना दीजिए कि यह जो होता है, जो, जो tropical cyclone होता है आपका, तो कुछ इस स्ट्रक्चर का होता है। थोड़ा सा इसको बड़ा कर देते हैं। जो tropical cyclone होता है आपका, देखेंगे आप, ठीक, यह, यह जो इसकी आई होती है, इसको, इसको बोलते हैं आई बोलते हैं, इसको आई वाल बोलते हैं। ठीक, ये जो है सेल्स होती हैं, अ, रेन, रेन बैंड बोलते हैं या कन्वेक्शनल सेल बोलते हैं, इस स्ट्रक्चर का होता है। ठीक, जो आप यह जो tropical cyclone देखेंगे तो ट्रॉपिकल इसको देखेंगे आप, यह जो है कुछ इस, इस स्ट्रक्चर का होता है, या इसको आप कह सकते हैं कुछ इस स्ट्रक्चर का होता है। मतलब यहाँ पर ये आप जब आप पढ़े होंगे थोड़ा बहुत आपको पता होगा कुछ इस तरह से इसका जो है स्ट्रक्चर होता है। देखिए जब तक आपके geography के क्वेश्चन में जब तक डायग्राम जहाँ बना सकते हैं, फ्लो चार्ट, अ, आपका जो बार डायग्राम या ये वाले डायग्राम जितना बनाएँगे उतना ही आपको मार्क्स इसमें मिलेंगे। तो यह आपने स्ट्रक्चर बनाया, यहाँ से आप देखेंगे इनका शेप देख सकते हैं। देखिए स्ट्रक्चर हमने बड़ी चीज बना दी, अब इसका जो देखते हैं किस शेप में दिखाई देते हैं, शेप देख सकते हैं इसका। देखिए यह जो है आप देखेंगे यहाँ पर इसका शेप, तो यह देखेंगे यहाँ पर, तो ये कुछ इस शेप का दिखाई दे रहा है, ये इस तरह से, तो कह सकते हैं इलिप्टिकल हो सकता है, इलिप्टिकल हो सकता है, ठीक, इलिप्टिकल मतलब कि दीर्घाकार, दीर्घ, दीर्घाकार हो सकता है, कुछ हद तक सर्कुलर भी कह सकते हैं। ये वाले जो होते हैं ये जो है आपके इन्वर्टेड, इन्वर्टेड वी शेप दिख रहा है, इन्वर्टेड वी शेप दिख रहा है, ठीक, तो ये इन्वर्टेड वी शेप होते हैं। अब और जैसे देखिए हमने कितनी एक दो तीन चार, चार विशेषताएँ लिखी, तो चार पांच नंबर लायक तो काम कर ही दिया, मतलब एक एक नंबर भी एक एक विशेषता पर देगा, इस तरह से इतना मेहनत कर रहे हैं आप तो सेफ हो गया। अब इसके बाद देखते हैं हम लोग अगला पॉइंट, सेफ के बाद इसको विस्तारित करते हैं। चूंकि ये एटमॉस सेफ हो गया, सेफ के बाद हम लोग देखते हैं कि हम लोग देखेंगे रेनफॉल की स्थिति क्या है। नहीं सेप, इसको थोड़ा सा अभी रुक जाइए, सेप हो गया। अब देखते हैं साइज, सेप और साइज देखते हैं। तो जी ये ट्रॉपिकल साइज होते हैं, इनकी साइज कम होती है, इनकी साइज बड़ी होती है। ये देखेंगे यह जो टेम्परेट साइक्लोन है, टेम्परेट यह जो है एक हजार, एक हजार किलोमीटर से लेके दो हजार किलोमीटर और कभी-कभी इससे भी अधिक किलोमीटर के डायामीटर में जो है ये फैले होते हैं। मतलब इनका डायामीटर यानी इस तरह से होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक यह सेक्टर जो है लगभग फैला होता है, यानी एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर तक फैले होते हैं। जो ये tropical cyclone है यह जो है आप कह सकते हैं कि ये छोटे होते हैं, लगभग जो है पंद्रह किलोमीटर से लेके, अ, इसको जो है दो सौ किलोमीटर तक कह सकते हैं, या कभी-कभी बहुत हो गया तो मान लीजिए बड़ा हो गया, तो ये इसके तुलना में छोटे होते हैं, इनका साइज कम होता है, इनका साइज बड़ा होता है। यह जो है इनका जो है ये वाले जो साइक्लोन होते हैं ये साइज हो गया, इनका वर्टिकल विस्तार भी ऐसे देख रहे होंगे ये ठीक ठाक होता है, ठीक है, उसको छोड़ देते हैं, सेफ हो गया, साइज हो गया। एक देख लेते हैं यहाँ पर जो एयर सर्कुलेशन होता है, एयर सर्कुलेशन होता है तो उसकी वेलोसिटी यानी किस गति से मूव करते हैं, तो यह जो होते हैं, अब देखिए छोटा है लेकिन गंभीर है, छोटा है तो इसकी मतलब छोटा है लेकिन वेलोसिटी क्या होगी, मतलब ये समझ लो आप कि बत्तीस से लेके एक सौ अस्सी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये मूव करते हैं। यह जो है जनरली मैक्सिमम इनकी जो है कह लीजिए कि पंद्रह से बत्तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव करते हैं, यानी इनकी स्पीड कम होती है, इनकी स्पीड ज़्यादा होती है।
ठीक, नेक्स्ट पॉइंट लिख लीजिए, वेलोसिटी हो गया, ये हो गया, अ, size velocity, shape size velocity हो गया। इसके बाद जो है हम लोग इसमें लिख लेते हैं पॉइंट, आप सोचते जाइए इसमें, मैं मतलब जैसे शेप साइज वेलोसिटी हो गया, इसके अलावा आप इसमें लिख लीजिए टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या होता है, अच्छा टेम्परेचर देख लीजिए, जो टेम्परेचर होता है यह वाला जो स्ट्रक्चर है तो इसमें टेम्परेचर लगभग सब जगह यूनिवर्सल होता है, मतलब सब जगह, मतलब TROPICAL है, सब जगह टेम्परेचर में कोई no temperature difference, no temperature difference मतलब कोई टेम्परेचर में भेद नहीं होता। लेकिन यह वाला जो सेक्टर है, ये जो डायग्राम है, तो इसमें आप देखेंगे तो यह जो है कोल्ड सेक्टर है, कोल्ड सेक्टर है, कोल्ड सेक्टर, यह जो है वार्म सेक्टर है, यह फिर कोल्ड सेक्टर है। तो आप देखेंगे यह जब साइक्लोन आएगा तो कोल्ड, वार्म, कोल्ड, इस तरह से अलग-अलग रीजन में अलग-अलग टेम्परेचर, तो लिख सकते हैं कि different, different temperature in different sector, ठीक। तो अलग-अलग भाग में अलग-अलग टेम्परेचर होता है। दूसरा आप इसमें देख सकते हैं प्रेशर के संबंध में क्या स्थिति होती है। नंबर लेना है तो ये इस तरह से आप इसको बढ़ा सकते हैं। टेम्परेचर आपने देखा, प्रेशर देख लीजिए, जो प्रेशर है, प्रेशर के संबंध में देखिए क्या-क्या होता है। जो यह वाला जो साइक्लोन है TROPICAL, और ये ट-, इसमें जो प्रेशर जो डिफरेंस होता है, प्रेशर डिफरेंस, प्रेशर ग्रेडियंट, इसमें प्रेशर ग्रेडियंट क्या होता है, लो होता है, मतलब बहुत, मतलब कम होता है। जैसे प्रेशर ग्रेडियंट का मतलब हो गया, जैसे आप देखेंगे साइक्लोन बना होगा तो इस तरह से जो है यहाँ पर ये लो प्रेशर है, तो मान लीजिए कुछ प्रेशर होगा, मान लीजिए कि ये नौ सौ, ये एक, अ, नौ सौ छः, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स है, तो ये नाइनटीन नाइन्टी एट होगा, यह जो आपका एक हज़ार होगा। तो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ये ट-, प्रेशर में डिफरेंस बहुत अधिक नहीं है, तो जिसकी वजह से जो ग्रेडियंट बनेगा, जो ढाल बनेगा, वह ढाल आपका लो बनेगा। तो प्रेशर ग्रेडियंट इसमें लो होता है। जब प्रेशर ग्रेडियंट लो होता है तो इसीलिए एयर जो यहाँ पे विंड फ्लो होती है उसकी वेलोसिटी क्या होती है, कम होती है। यहाँ पर प्रेशर ग्रेडियंट क्या होगा आपका, हाई होगा। यहाँ प्रेशर ग्रेडियंट लिख लीजिए, ठीक। तो इसका प्रेशर ग्रेडियंट क्या होगा आपका, हाई होगा, इसलिए इसकी वेलोसिटी अधिक होती है, ठीक।
इसके बाद जो है अब देखिए प्रेशर ग्रेडियंट आपने लिख लिया, इसके बाद इसमें जो है आप इसको बढ़ाइए टेम्परेचर प्रेशर ग्रेडियंट। अब इसमें बना लीजिए पाथ, किस पाथ पर ये चलते हैं, पाथ मतलब कि मूवमेंट क्या होता है। तो यह जो tropical cyclone होते हैं, जो TEMPERATE CYCLONE होते हैं, वो हमेशा जो है वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में चलते हैं। वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन कौन से? TEMPERATE। जो TROPICAL होते हैं वह यह जो है क्या करते हैं, ईस्ट टू, ऐसे इसको बना लीजिए, इस तरह से मूव करते हैं। ये जो है ईस्ट टू क्या करते हैं, वेस्ट, ईस्ट टू मतलब पूरब से पश्चिम चलते हैं, और जैसे ही कोस्ट पर आते हैं फिर जो है इधर मूव कर जाते हैं ऊपर की तरफ, और कोस्ट पे आने के बाद ये नष्ट हो जाते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि इनकी एनर्जी का स्रोत क्या है, ओशियन वाटर है। तो ये हो गया पाथ, हो गया प्रेशर ग्रेडियंट, टेम्परेचर, वेलोसिटी। इसके अलावा जो है आप और देख सकते हैं, जैसे लाइफ, इनकी लाइफ क्या होती है, लाइफ स्पैन देख सकते हैं। तो ये जो है इनकी लाइफ मैक्सिमम एक, एक वीक तक होती है। ये जो है महीनों तक हो सकते हैं या दो से तीन वीक तक जो है रह सकते हैं। ये मूव जो है फास्ट करते हैं, ये स्लो स्लो मूव करते हैं, ये सब हो गया। अब एक और देख लेते हैं, चूंकि इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा देख लेते हैं कि इन साइक्लोन का इंडिया के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। तो टेम-, tropical cyclone और TEMPERATE CYCLONE। अच्छा, इन्फ्लुएंस से पहले ये लाइफ हमने देखा, पाथ देखा, pressure gradient, temperature, velocity, size, ये सब देखा। एक चीज और देख लीजिए, ये किस सीजन में आते हैं, मतलब है ना इनकी उत्पत्ति कब होती है, ओरिजिन कब होती है। तो ये जो tropical cyclone है इसके लिए क्या चाहिए, हीट चाहिए, पानी को खूब गर्म होना चाहिए, सत्ताईस डिग्री टेम्परेचर होना चाहिए। तो इसका मतलब ये कब आएंगे, जो tropical cyclone है इनका जो है सीजन आप लिख लीजिए किस सीजन में आते हैं। तो सीजन में आप इनको लिख लीजिए कि इनका जो आने का सीजन है, थोड़ा सा ये ब्लॉक जो है छोटा बड़ा हो गया, जो सीजन है आपका इनका, तो ये सीजन जो है क्या होगा, समर होगा। समर में जनरली आपका जो है, अ, जुलाई अगस्त के आसपास इनका होगा। यह जो है, ये वाले जो साइक्लोन है TEMPERATE CYCLONE, ये जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है, नॉर्दर्न, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है, ठीक, इसमें ये विंटर में आते हैं। विंटर में ये जो है लगातार दिखते हैं। जो साउदर्न हेमिस्फेयर है उसमें जो है ये होल ईयर ये दिखाई देते हैं।
ठीक, तो कह सकते हैं ये मतलब जो है उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध को लेके इसमें डिफरेंस, अ, अंतर है, ये जो है समर में आते हैं, सीजन हो गया। अब हम लोग देख लेते हैं भारत का जो क्लाइमेट है उसके ऊपर इनका क्या इन्फ्लुएंस है। इंडिया में देख लेते हैं, India influence on Indian, influence, influence on Indian, अ, मतलब क्लाइमेट कह लीजिए, ठीक। तो यह जो है ये वाले साइक्लोन इंडिया में कहाँ पर आएँगे, बे ऑफ बंगाल में आते हैं, बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में आते हैं, और कोस्टल एरिया को जो है क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, अफेक्टेड करते हैं। जो ये TEMPERATE CYCLONE है, जो आपका, अ, पंजाब वाला जो रीजन है, ठीक, north India, north west region है इंडिया का, उस एरिया में आप देखेंगे तो एक जो नाम सुने होंगे westerly disturbance, westerly, westerly disturbance या इसी को पछुआ, अ, विक्षोभ के नाम से जानते हैं। तो यह जो पछुआ विक्षोभ होता है बेसिकली ये क्या होता है, TEMPERATE CYCLONE होता है, TEMPERATE CYCLONE होता है जो जेट स्ट्रीम के सहारे इंडिया में प्रवेश करता है और, और जिनकी ओरिजिन कहाँ पर होती है, मेडिटेरियन सी पर होती है, और इस तरह से यहाँ पर इंडिया में, अ, विंटर के समय में म-, चीज़ों को प्रभावित करते हैं। तो इस तरह से आप जो है इसको बना सकते हैं। अब यदि देखिए यहाँ पर ऊपर आइए, जो हम लोगों ने ये स्ट्रक्चर बनाया था यह वाला, तो इसमें हमने बताया था कि देखिए इसमें क्या होती है, आई होती है, इस वाले में आई वगैरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। इसको आप बता सकते हैं कि इसमें जो है क्या होता है, फ्रंट होता है, फ्रंट, ये फ्रंट से इसका रिलेशन है, इसका कोई फ्रंट से रिलेशन नहीं है। तो एक दो पॉइंट और आप इसको ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से जब आप आंसर लिखेंगे तो आपके नंबर आपके एग्जाम में मिलेंगे। तो यह हो गया। इसके बाद एक कंक्लूजन कर लीजिए कि हाँ मतलब कि भाई साइक्लोन जो है हमारे, अ, एटमॉस्फेरिक, अ, जो मतलब कि क्लाइमेट है उसको बहुत अच्छे से प्रभावित करते हैं, और इनमें जो है, अ, अलग-अलग रीजन में जो साइक्लोन पाए जाते हैं उनकी अपनी अलग-अलग फॉर्मेशन और ओरिजिन की कंडीशन है, जिसके आधार पर मतलब ये आप दिखा सकते हैं। मतलब कुल मिला के कंक्लूड एक ठीक-ठाक जो है कंक्लूजन, इतना जब लिखेंगे तो कंक्लूजन अपने आप लिख देंगे, ठीक। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। एक क्वेश्चन जो आपका बचा है उसको हम लोग किसी और क्लास में देख लेंगे, ठीक है। इसको घर पर जाकर आप लोग प्रैक्टिस करिएगा, अपने से लिखने का प्रयास करिएगा, सब पॉइंट को समझने। अब जैसे जिन लोगों को ये जो लोग टॉपिक ये पढ़े हुए हैं, जिनको cyclones क्लियर हैं, तो उसके लिए तो ये बहुत आसान, मतलब उसको मजा आ जाएगा। लेकिन जिनको कॉन्सेप्ट ही नहीं क्लियर है मान लीजिए अभी, तो अब वो बेचारा मतलब वो क्या करेगा, उसको तो दिक्कत है ना ये समझने में। तो थोड़ा सा घर पर जाकर काम करिएगा आप लोग, ठीक है। Thank you.